अस्सलाम वालेकुम Students, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है Pardhai Ghar. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो Students, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे Federal Board Civics first year paper, paper pattern. हम आपको बताएंगे कि इस पेपर में कितने सेक्शंस होते हैं और इसके हर सेक्शन के टोटल कितने मार्क्स होते हैं और उनमें भी टोटल कितने क्वेश्चंस होते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी डिस्कशन के जानिब।
Pardhai Ghar में खुश आमदीद। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक कर लें ताकि आप हमारी तमाम वीडियो से बाखबर रहें और बनो मिसाल पाकिस्तान की, क्योंकि अब मुल्क को बेहतर बनाना है।
तो Students, Federal Board का Civics का पेपर तीन हिस्सों पर मुश्तमिल होता है, हिस्सा अव्वल, हिस्सा दोम और हिस्सा सोम। इसका हिस्सा अव्वल कुल 20 नंबर का होता है और इसमें टोटल 20 सवाल ही होते हैं। इसका सवाल नंबर 1 हम पढ़ लेते हैं। सवाल नंबर 1, मुहैया की गई OMR जवाबी कॉपी पर दी गई तमाम हिदायत के मुताबिक हर सवाल का दुरुस्त जवाब ए, बी, सी या डी मुंतखब करके मुतलका दायरा यानी बबल पुर करें। हर जुज़ का एक नंबर है, यानी इसमें मौजूद 20 क्वेश्चन के 1 मार्क्स हैं। क्योंकि इसमें टोटल 20 क्वेश्चन हैं तो इसीलिए हर क्वेश्चन का जो मार्क है वो 1 मार्क है, मींस 120 ज़ा 20। काफ़ी Students OMR sheet के बारे में जानते होंगे, लेकिन जो पहली दफ़ा Federal Board का पेपर दे रहे हैं हम उन्हें बताते चलें कि Federal Board ने अपने एग्ज़ाम्स में कुछ चेंजिंग की है और उस चेंजिंग का ये है कि उस चेंजिंग में आपने MCQs के मार्क इस MCQs paper पे बिल्कुल नहीं लगाने, बल्कि आपने एक अलहदा से दी गई OMR answer sheet पर करने हैं। अब ये OMR answer sheet क्या होता है, ये आपको एक अलहदा सी कॉपी दी जाती है जिसके अंदर आपने बबल्स को फिल करना होता है। अगर आप OMR sheet के बारे में नहीं जानते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन पे दी गई वीडियो लिंक पे जाकर देख सकते हैं कि आखिरकार ये OMR sheet है क्या। हिस्सा दो, इस हिस्से के कुल नंबर होते हैं 50 और इस हिस्से में कुल सवालात जो आपको दिए जाते हैं वो होते हैं 14, जिसमें से आपको कोई से 10 करने होते हैं, यानी आपके पास 4 क्वेश्चंस की चॉइस होती है। इसमें मौजूद हर एक क्वेश्चन के जो मार्क्स होते हैं वो होते हैं 5, यानी टेन फाइव ज़ा फिफ्टी।
इसका हम सवाल नंबर दो पढ़ लेते हैं। मुंदरजा ज़ैल में से कोई से दस अज्जा के तीन से चार सतरों तक महदूद जवाबात लिखें। यानी आपने इन सवालों के जवाबात सिर्फ तीन से चार सतरों पर ही लिखने हैं, यानी तीन से चार लाइंस में लिखने हैं। हिस्सा सोम, इस हिस्से के जो कुल नंबर होते हैं वो होते हैं तीस और इस हिस्से में जो आपको कुल सवालात दिए जाते हैं वो होते हैं तीन। इन तीन में से आपने कोई से दो सवालों को हल करना होता है और तमाम सवालों के जो नंबर होते हैं वो बराबर होते हैं। इसमें हर एक क्वेश्चन का जो नंबर होता है वो होता है फिफ्टीन, यानी हर एक क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का होता है। तो क्योंकि आपने इस सेक्शन से दो क्वेश्चन करने हैं तो फिफ्टीन टू ज़ थर्टी, इस तरीके से आपके तीस नंबर डिवाइड हो जाते हैं इस सेक्शन में। तो Students, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपने बहुत अच्छे से इन तमाम सेक्शंस के बारे में पढ़ लिया होगा और समझ भी लिया होगा कि आखिरकार Federal Board Civics का पेपर किस तरीके से और किस पैटर्न पर होता है, उसमें कितने क्वेश्चंस होते हैं और कितने क्वेश्चंस की हमें चॉइस दी जाती है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।